नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके ही अपने चैनल EDU4YOU में। मेरा नाम है आशीष चौरसिया और दोस्तों आज हम यहाँ बात करेंगे CTET 2019 7 जुलाई को जो परीक्षा होने वाली है, इस परीक्षा में आपको क्या लेकर जाना है, क्या नहीं लेकर जाना है। पॉइंट नंबर टू, आप टाइम मैनेजमेंट किस तरह करेंगे। तीसरे नंबर में हम OMR sheet के बारे में बात करेंगे। चौथे नंबर में आपको लैंग्वेज वन और लैंग्वेज दो में गलतियां नहीं करना है, नहीं तो दोस्तों सीधे सीधे आपके ना साठ नंबर चले जाएंगे। भाई बात थोड़ी बहुत यहाँ पे हम तुक्के के बारे में भी करेंगे, तुक्का क्या होता है, कैसे लगते हैं। और दोस्तों ऐसे लोगों को भी ऊपर हम बात करेंगे जिन्होंने कुछ भी पढ़ाई नहीं की है, भाई उनके साथ क्या होगा, कैसे पढ़ाई करके वो अच्छे नंबर ला पाएंगे। अब दोस्तों ये सारे टॉपिक्स आपको अगर देखने हैं तो आपको पूरा वीडियो देखना होगा। भाई वीडियो को बीच में बिल्कुल मत छोड़ना। आज आप यहाँ ना बहुत कुछ सीख कर जाने वाले हैं। मैं ये सलाह दूंगा आप लोगों को, अगर आप CTET 2019 7 जुलाई में कुछ अच्छा करना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखना है। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो। जैसा कि आप लोग को दोस्तों मैंने बताया कि CTET 2019 में सबसे पहला टॉपिक हमने ये लिया हुआ है कि आपको क्या लेकर जाना है और क्या नहीं लेकर जाना है। ध्यान से सुनना दोस्तों। सबसे पहले ना आपके पास ना एडमिट कार्ड होना चाहिए। क्या होना चाहिए? एडमिट कार्ड। भाई एडमिट कार्ड आप लोगों को दोस्तों लेकर जाना है। Is that clear? अब दूसरी बात करूं मैं, यहाँ पे आपने देखा होगा, यहाँ लिखा होगा दोस्तों वन फोटो आईडी प्रूफ। क्या लिखा होगा? One photo ID proof. कुछ लोग सोच रहे होंगे कि फ़ोटो अलग से लेके जाना है, आईडी प्रूफ अलग से लेके जाना है। गलत भाई, यहाँ पर आपको ऐसा आईडी प्रूफ लेकर जाना है जिसमें फ़ोटो लगी हो। Is that clear? मतलब आधार कार्ड हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, और भी कुछ आपके पास ऐसा है जो आपकी पहचान को आइडेंटिफाई करता है, तो वो चीज़ें आप लेकर जा सकते हैं। दूसरा दूसरा बात करेंगे पेन। आपके पास यहाँ पे ब्लैक पेन भी चल सकता है दोस्तों और ब्लू पेन भी चल सकता है। दोनों पेन आप यहाँ पे बॉल पेन, जिसे हम डॉट पेन भी कहते हैं आई थिंक, तो उसे आप लोग लेकर जा सकते हैं। दोस्तों यहाँ ज़्यादा चालाकी मत करना कि मैं बहुत मोटा पेन ले लेती हूँ ताकि ना मेरा गोला एक ही बार में भर जाए। बॉल पेन भी थोड़े मोटे आते हैं तो हमें मोटे नहीं लेना है, ना ही तो हमें 0.5 का लेना है और ना ही तो हमें बहुत मोटा पेन लेना है। एक मीडियम सा पेन लेना और उस पेन को लगभग थोड़ा चला लेना, भाई एक दिन दो दिन पहले चला लेना, ताकि वहाँ जब वो गोले भरे ना तो वो अच्छे से भर पाए। डायरेक्टली आप चलाओगे ना तो OMR sheet फटने का खतरा रहता है। आगे हम बात करेंगे दोस्तों कि भाई टाइम मैनेजमेंट। अब टाइम मैनेजमेंट कैसे करें, समझ में आया क्या लेके जाना है। अब इसमें कोई ज़्यादा लेकर जाना चाहता तो अपनी एक फ़ोटो लेकर जा सकते हैं, पर फ़ोटो के लिए नहीं कहा गया है। आपको बता दूं भाई यहाँ पर दो पेपर होने वाले हैं। एक पेपर आपका नौ तीस में चालू हो रहा है और दूसरा पेपर आपका दो बजे चालू हो रहा है। पेपर वन और पेपर टू दोनों में दो, दोस्तों डेढ़ सौ क्वेश्चन आ रहे हैं। इसमें भी आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन आ रहे हैं, मतलब वन फिफ्टी क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं। इसमें आपको दोस्तों सीडीपी के 30 मिल रहे हैं, पहली लैंग्वेज के 30, दूसरी लैंग्वेज के 30, EVS के और मैथ्स के आपको 30 मिल रहे हैं। अगर आपने भाषा भरने में थोड़ी सी भी गलती कर दी तो आपके ये यहाँ से 60 नंबर गोल हो जाएंगे, ध्यान रखना। इसलिए मैं बताऊंगा ना वो चीज़ें आप फॉलो करना। तो दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, आपके पास 150 क्वेश्चन है और आपके पास समय भी दिया हुआ है 150 मिनट का। अब आप लोग के माइंड में, बहुत सारे लोगों के माइंड में थॉट चल रहा होगा कि भाई एक मिनट है हमारे पास एक क्वेश्चन करने के लिए। अब दोस्तों आप लोगों से पूछूंगा, कुछ ऐसे क्वेश्चन आपके सामने होंगे, कुछ बड़े क्वेश्चन होंगे जो सीटेट का बेस होता है, जिसे हम एक मिनट में पढ़ ही नहीं सकते हैं। भाई जब आप उसे एक मिनट में पढ़ नहीं सकते तो एक मिनट में सॉल्व कैसे करोगे? तो ऐसे क्वेश्चन आपका ना टाइम मैनेजमेंट डिस्टर्ब करते हैं। अब दोस्तों ये टाइम मैनेजमेंट करना कैसे है, पहले ना आप ये सभी सेक्शन को ना टाइम दे दें, अपने घर में ही आप टाइम दे दें कि भाई मैं यहाँ पर ती, तीस मिनट में लगभग बाल विकास पूरा करूँगा, ये तीस मिनट में करूँगा, तीस मिनट में करूँगा, तीस मिनट में और ये तीस मिनट में करूँगा, एक सौ पचास मिनट हो गए। अब बाय चांस आप ना कोई सा सेक्शन 20 मिनट में भी कर सकते हो। कैसे कर सकते हो भाई? आपको पेपर की शुरुआत कहाँ से करना है दोस्तों, ये भी चीज़ समझना। पेपर की शुरुआत कहाँ से करना है, ये पांच सब्जेक्ट जो दिख रहे हो ना, जिसमें आपका दोस्तों स्ट्रांग जोन हो। कौन सा जोन हो? Strong zone. भाई सभी का कोई वीक जोन होता है, कोई स्ट्रांग जोन होता है। मान लेते हैं कुछ बच्चे लोग सीडीपी बहुत अच्छा कर लेते हैं, कुछ बच्चे लोग EVS अच्छा कर लेते हैं, तो कुछ बच्चे जो होंगे वो लैंग्वेज अच्छा कर लेते हैं। तो दोस्तों मैं आपको सलाह दूंगा, आप या तो सीडीपी या तो मैं EVS, दो में से ना कोई एक पहले करना जो आपको अच्छे से बनता हो। जो नहीं बनता है उसे पहले करने की बिल्कुल भी गलती मत करना, नहीं तो ऐसा आप करोगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको ना बहुत बड़ा लॉस होगा। जो सब्जेक्ट बनता है अगर आप उसे करते हो तो भाई वो आपका ना लगभग 20 मिनट में कंप्लीट हो ही जाएगा। बच गए 10 मिनट। अब दोस्तों यहाँ पर क्या करना है आपको, फिर EVS के भी इसी तरह सॉल्व करना है। उसके बाद जो आपको थोड़ा अच्छा बनता हो उसको करना है, फिर थोड़ा जो अच्छा बनता हो उसको करना है। Is that clear? अब लैंग्वेज आपको सॉल्व करनी है। भाई लैंग्वेज आपको सॉल्व करनी है दोस्तों तो आपको कुछ नहीं करना है, बहुत कम समय में लैंग्वेज हो जाती है। आपको ना अनसीन पेसेज ना बहुत ध्यान से पढ़ना है और ऐसा पढ़ना है कि आप ना उसे समझ लें। जैसे ही आप समझ लोगे ना तो एक ही बार में आप सारे उत्तर दे दोगे, नहीं तो आपको बार बार क्या होगा, पेसेज पढ़ना होगा, एक का उत्तर दोगे दूसरे का पढ़ोगे, तो ये दोस्तों यहाँ पे गलत तरीका होगा। तो इस तरह अगर आप फॉलो करेंगे तो 150 मिनट आप मैनेज करेंगे। फिर से दोहराऊंगा दोस्तों एक बात कि जो सेक्शन आपको बनता है पहले उसे करना, उसके बाद जो आपको थोड़ा और अच्छा बनता है उसको करना, थोड़ा और अच्छा बनता है उसको करना, और जो बिल्कुल नहीं बनता है उसे आखिरी में करेंगे आप। Is that clear? अब दोस्तों हम बात करते हैं, ये तो बात हुई टाइम मैनेजमेंट की। भाई यहाँ पर इस तरह इस ट्रिक को फॉलो करके ना आप बढ़िया टाइम यहाँ पे बचा सकते हो। मैं तो कहूँगा 5-10 मिनट और बच जाएंगे आपके। अब बात करेंगे यहाँ पर पॉइंट नंबर तीन में OMR sheet के बारे में। भाई OMR sheet में ना आप लोगों ने बवाल मचा के रखा हुआ है। भाई OMR sheet भरे कैसे हैं? आपने देखा होगा दोस्तों OMR sheet में कुछ नहीं होता। यहाँ पर ना आपको इस तरह के कुछ चार गोले दिखाई देते हैं, जिसमें आपको मान लेते हैं ए लिखा हुआ होता है, बी और सी और यहाँ पर डी लिखा हुआ होता है। मान लेते हैं कुछ बच्चे जो OMR sheet भरने में ऐसा लगता है उन्हें गलतियाँ होगी, तो वो क्या करेंगे भाई, वो पेपर के सिर्फ 10 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। कितने करेंगे? 10 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और 10 के बाद 10 गोले भर देना, फिर 10 सॉल्व करना, 10 के बाद 10 गोले भर देना। अगर आप एक क्वेश्चन करोगे एक गोला भरोगे, एक क्वेश्चन करोगे एक गोला भरोगे, तो इसमें क्या होगा दोस्तों, आपका ना टाइम वेस्ट होगा। ठीक है, इसमें आपको पता भी नहीं चल पाएगा, आपको ऐसा लग रहा होगा कि भाई कुछ टाइम वेस्ट नहीं हो रहा है, पर कहीं ना कहीं वो 2-4 सेकंड या 5 सेकंड जो आपने लगाया है वहाँ भरने में, 10 सेकंड लगाया है, वो 10-10 सेकंड मिलके ना आपका टाइम मैनेजमेंट ख़राब करेगा। अब दोस्तों जो इसे भरने का आसान तरीका भी बताना चाहूँगा, आप अपने पेपर में ना छोटे छोटे टिक कर लेना। कई बार क्या होता है वहाँ की फैकल्टी आपसे बोलेगी कि पेपर में किसी तरह का कोई टिक नहीं होना चाहिए, ये सारी चीज़ें आपको बोली जाएगी, तो आपको घबराना नहीं है दोस्तों। आपको ना कहीं ऐसा नॉमिनल सा टिक कर देना है जिसे आप समझ पाएँ और कोई ना समझ पाए। हो सकता है पेपर के लास्ट में हम टिक कर लें उस क्वेश्चन के। तो भाई ये आपको फिर ना 10 के 10 गोले क्या करना है दोस्तों, भर देना है। अब जो लोग थोड़ा अच्छा भर सकते हैं ना, तो वो क्या करेंगे, यहाँ पर सीडीपी के 30 क्वेश्चन करेंगे और 30 का भर देंगे, लैंग्वेज पूरी करेंगे उसके बाद भरेंगे, लैंग्वेज याली पूरी करेंगे उसके बाद भरेंगे। तो ये रही बात। अब दोस्तों आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। यहाँ कहा जा रहा है कि लैंग्वेज 1 और 2, भाई लैंग्वेज 1 और 2 का ना बहुत बवाल मचा हुआ है। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर मान लेते हैं, चलिए मान लेते हैं यहाँ पर हिंदी प्रथम भाषा है एक बच्चे की और इंग्लिश उसकी सेकंड लैंग्वेज है, ठीक है। तो आप बच्चा करेगा क्या भाई, हिंदी अगर प्रथम लैंग्वेज है, या मैं कहूँगा यहाँ पर उसकी इंग्लिश पहली भाषा है, और या मैं कहूँगा यहाँ हिंदी अगर उसकी दूसरी भाषा है, क्योंकि हमारे बहुत सारे बच्चे हैं भाई जिनकी प्रथम लैंग्वेज इंग्लिश है और हिंदी भी है, तो दोस्तों वो ना इक्यानवे से लेकर 120 तक सॉल्व करेंगे क्वेश्चन, ध्यान रखना। अब समझ में आ गया कि अभी भी कोई डाउट है, जिसकी हिंदी भाषा पहली है वो इक्यानवे से 120 करेगा, जिसकी हिंदी इंग्लिश भाषा पहली है वो भी इक्यानवे से 120 करेगा। अब जिसकी इंग्लिश भाषा 2 या हिंदी भाषा 2 है दोस्तों, वो क्या करेगा, 120 से लेकर 150 तक के क्वेश्चन करेगा, मतलब 121 से लेकर 150 तक के क्वेश्चन करेगा। समझ में आया? कहने का तात्पर्य ये, भाषा 2 तो 121 से 150, भाषा 1 तो इक्यानवे से 120। अब आप दोनों एक एक वाली नहीं कर सकते, सभी का एक होगा तो दूसरा दूसरा अलग होगा, ये चीज़ का आप ध्यान रखना। आगे हम बात करें, भाई यहाँ बात करें हम दोस्तों, जिसने कुछ भी नहीं पढ़ा है, भाई जिसने ऐसे ही मज़े मज़े में भर दिया, या तो जिसकी पढ़ाई नहीं हो पाई कुछ कारणों से, जिसे टाइम नहीं मिल पाया है, ऐसे बच्चे लोग क्या करेंगे? भाई ऐसे बच्चे लोगों के लिए अभी भी समय ख़त्म नहीं हुआ है दोस्तों, अभी भी टाइम बाकी है। आपको क्या करना है दोस्तों, ऐसे बच्चों को ना सबसे बढ़िया क्या करना है, उन्हें प्रीवियस ईयर पेपर लेना है, ठीक है। या तो आप हमारे देख लो भाई, प्रीवियस ईयर पेपर कब से कब तक लेना है दोस्तों, आपको ना 2011 से स्टार्ट करना है 2018 तक, जो दिसंबर में हुआ है। इस बीच में जितने भी पेपर हुए हैं ना, वो पेपर आपको सॉल्व करना है। कब करना है दोस्तों, सभी को सॉल्व करना है। और आपका यहाँ पर बेस तैयार हो चुका है कि आप 90 नंबर ला सकते हैं। एक बात और कहूँगा भाई, यहाँ पर आपको सुबह 11 बजे, शाम 7 बजे, रात 9 बजे तीन LIVE क्लासेस मिलेगी दोस्तों। इन तीनों LIVE क्लासेस को भी आप ले लेंगे ना तो काफ़ी अच्छा बेस आपका 10 दिन में भी तैयार हो जाएगा। और सुबह 6 बजे जो वीडियो आ रहा है वो ज़रूर देखना, पर डे 4 वीडियो आपके लिए हम अपलोड कर रहे हैं। आगे चलेंगे दोस्तों, अब मान लो ये आपने सॉल्व कर ली, आपके पास समय नहीं है, या तो आप पढ़ना नहीं चाहते हो, या तो आपको टाइम नहीं मिल रहा है, कहना चाहिए। तो भाई आप ना एक मेंटेलिटी जनरेट करें अपनी। क्या मेंटेलिटी जनरेट करें, अगर आप बैठे हुए हैं पेपर वन में, किसमें बैठे हैं, ये पेपर वन में बैठे हैं, तो भाई बच्चा वहाँ पर ना छः से ग्यारह साल का बच्चा है, आपको कुछ नहीं करना है मेरे दोस्तों। छः से ग्यारह साल का बच्चा किस तरह की योग्यता रखता है, किस तरह सीखता है, क्या करता है, इसके आधार पर ना आपको पेडागॉजी सॉल्व करनी होगी। पेपर वन की नब्बे नंबर की पेडागॉजी आराम से नंबर मिल जाएंगे। भाई पेपर दो की मैं बात करूं दोस्तों, तो यहाँ पर क्या होता है, छः से चौदह वर्ष का बच्चा होता है, तो इसकी आधार पर आपको सॉल्व करना है, तो इससे ना काफ़ी नंबर आप ऑब्टेन कर लेंगे। Is that clear? अब यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोग ना बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन के ऊपर पूरा टाइम वेस्ट कर देते हैं जो हमें बन नहीं रहा है। भाई आपको एक ट्रिक बताऊंगा, मान लो आप ये क्या कर रहे हो, सीडीपी के तीस क्वेश्चन कर रहे हो, आपके पास इसमें से ऐसे पांच क्वेश्चन हैं जिसमें आपको सोचना पड़ रहा है, जिसमें आपका टाइम वेस्ट हो रहा है ना, तो उसे बिल्कुल भी मत करें, इसे छोड़ दें आप तुरंत। भाई इन क्वेश्चन को आप तुरंत छोड़ें, सोचना बंद करें। ये अगर इन क्वेश्चनों में सोचने लग जाओगे आपका टाइम चला जाएगा। तो इन क्वेश्चनों में आपको तुरंत सोचना बंद करना है, जो बन रहा है उसे करना है, आगे बढ़ना है, जो बन रहा है उसे करना है, आगे बढ़ना है। अब जो क्वेश्चन रह गए थे, जो हमें नहीं बन रहे थे, उसे हम लास्ट में उसके बारे में सोचेंगे ताकि ना हमारा टाइम बच सके। आपने देखा होगा अगर मैथ्स का एक क्वेश्चन नहीं बन रहा है, भाई आपने एक मेथड लगाई, दो मेथड लगाई, तीन मेथड लगा दी, आंसर आ ही नहीं रहा है, तो आप ना एक तो डीमोटिवेट भी हो जाएंगे वहाँ पर, और क्या होगा आपका ना टाइम भी वेस्ट हो गया। इसलिए ना ये टाइम जो वेस्ट करने वाली प्रक्रिया है यहाँ लास्ट में करेंगे, जितना हमारे पास टाइम बचेगा। Is that clear? भाई जवाब तो कोई नहीं छोड़ना है, क्योंकि माइनस मार्किंग है नहीं, नेगेटिव मार्किंग है नहीं। तो आप बात करते हैं तुक्के की।
भाई तुक्का को लेकर ना बहुत से लोग वीडियो बनाते हैं, ठीक है, पर मैं आपको दोस्तों बताना चाहूँगा कि तुक्का जैसी कोई चीज़ होती ही नहीं है कि तुक्के लगाकर आप पास हो जाएं या तुक्के लगाकर मैं कहूँ यार आप एग्ज़ाम क्लियर कर लें, ऐसा नहीं होने वाला। यहाँ पर क्या होगा, थोड़े बहुत तुक्के लग सकते हैं। थोड़े बहुत क्या कहूँ, जैसे मान लेते हैं दोस्तों आपने क्वेश्चन पढ़ा है भाई, जिसका ऑप्शन ए एक लाइन का है, ऑप्शन बी एक लाइन का है, ऑप्शन सी एक लाइन का है, ऑप्शन डी यहाँ लगभग तीन लाइन का है। तो ऐसे में ना पॉसिबिलिटीज़ होती है कि ये तीन लाइन वाला जो क्वेश्चन है दोस्तों ये कैसा होगा, ये सही होने की 90% पॉसिबिलिटीज़ होती है कि बड़ा जो ऑप्शन है वो सही होगा। तो ऐसे में आपको अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्वेश्चन का पता नहीं है, तो उस बड़े वाले में आप टिक कर सकते हैं। Is that clear? ये बात आपको समझ में आ गई होगी दोस्तों। तो एक तुक्के की ट्रिक और बताऊंगा आपको। एक तुक्के की ट्रिक और क्या कहती है दोस्तों, जैसे मान लेते हैं आपने ना ये गोले भरे हुए हैं दोस्तों, ये सपोज करिए आपने ये गोले भरे हुए हैं। अब आप देख पा रहे हैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा, मान लेते हैं ये सी वाले गोले सबसे ज़्यादा भरे गए हैं और दूसरे नंबर में ए वाले गोले भरे गए हैं और उसके बाद डी वाले गोले भरे गए हैं। अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर सी वाला गोला नहीं भरा है। तो ऐसे में ना जब आप 30 क्वेश्चन कंपेयर करेंगे तो 30 में से जो कम भरा होगा ना उसको भर देना, तो भी सही होने के चांसेस हो जाएंगे। ये भी एक प्रकार का तुक्का कहिए। जैसे आपने 30 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, उसमें दोस्तों मान लेते हैं 30 में से 10 में एक ऑप्शन फिल है, 10 में बी ऑप्शन फिल है, लगभग इसमें चार क्वेश्चन में आपका ए ऑप्शन फिल है, तो आपके पास बचा क्या सी, तो आप ना सी सभी में भर देंगे। गर्मी बहुत ज़्यादा है दोस्तों, तो सी में ना यहाँ पर आप क्या करेंगे, सारे गोले भर देंगे तो भी आपका एक तुक्का लग सकता है। तो भाई ये दो ट्रिक आप लोग ना ट्राई कर लेना। तो ये बातें समझ में आई होगी आई थिंक आपकी। अभी भी अभी भी कुछ लोगों के मन में डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में लिखना, आपका डाउट क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगा। अब चलते चलते दोस्तों एक बात और आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर ध्यान से देखें। अब कुछ लोग का क्या कहना है, यहाँ पर आप स्क्रीन में भी देख पाएंगे, जैसे यहाँ पर लिखा है दोस्तों उनकी लैंग्वेज हिंदी है, ठीक है। अब हिंदी के सामने जीरो टू लिखा है, तो वो क्या समझ रहे हैं यहाँ पर कि हमारी जो हिंदी भाषा है वो कौन सी है, दूसरी है। जबकि ऊपर यहाँ एक बॉक्स में लिखा होगा दोस्तों कि लैंग्वेज ऑफर्ड वन, यहाँ पे लिखा होगा, तो भाई आपकी हिंदी लैंग्वेज वन होगी। यहाँ देखिए आप ऊपर जो लिखा है लैंग्वेज ऑफर्ड वन और टू में आप नीचे नहीं देखेंगे। अब कुछ लोग देखना यहाँ पर लिखा है इंग्लिश जीरो वन, तो उसमें कंफ्यूज हो जा रहे हैं, भाई हमने लैंग्वेज टू रखी हुई थी, यहाँ ऊपर बॉक्स में लिखा होगा दोस्तों लैंग्वेज ऑफर सेकंड, तो आप ना वो ऊपर वाले बॉक्स को देखेंगे, ये जीरो वन जीरो टू को नहीं देखेंगे, इस बात का भी आप ध्यान रखेंगे। भाई अब बताइए आपके अंदर कोई डाउट है क्या? मैंने सारी बातें कर ली आपसे, क्या लेकर जाना है क्या नहीं, हाँ क्या नहीं जाना है ये तो बताया नहीं आपको मैंने दोस्तों, कुछ भी लेकर नहीं जाना है।
एटीएम कार्ड, डेबिट कार्ड, आपका वॉलेट, पर्स, वॉच और भी कुछ चीज़ें जो होती है, यहाँ तक कि वाटर बॉटल भी नहीं लेके जाना है, पानी की बॉटल भी आपको नहीं लेके जाना है। एडमिट कार्ड पे अगर दोस्तों आप नीचे देखेंगे तो आप पढ़ पाएंगे कि पानी की बॉटल भी उन्होंने मना किया हुआ है। यहाँ तक आपके जेब में डेबिट कार्ड भी नहीं होना चाहिए, क्रेडिट कार्ड भी नहीं होना चाहिए, कोई डिवाइस होने का तो सवाल ही नहीं उठता। और जो आप दोस्तों रिस्ट वॉच पहनते हैं ना, सिंपल सी जो घड़ी होती है, वो भी घड़ी यहाँ पर अलाउड नहीं होने वाली है। यानी आपका पर्स भी अलाउड नहीं रहेगा। यहाँ तक मैं बॉयज़ की बात कर रहा हूँ, बॉयज़ सोच रहे होंगे हम वॉलेट लेके चले जाएंगे, भाई नहीं, सिर्फ आपके पास पैसे अलाउड होंगे, बाकी और कुछ भी अलाउड नहीं होगा दोस्तों। अब पैसे, एडमिट कार्ड और आपके पास क्या होना चाहिए, आईडी प्रूफ और पेन, इसके अलावा आपको कुछ नहीं लेके जाना है। कुछ लोग सोच रहे होंगे कि रफ के लिए हम एक पेज लेकर चले जाते हैं ए फोर साइज़ का, तो ये गलती मत करना, आपको पेज नहीं लेके जाना, पेज वहीं दिया जाएगा, सिर्फ पेन लेकर जाना है। Is that clear? I think सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, क्या लेकर जाना है, क्या नहीं जाना है, किस तरह अटेम्प्ट करना है, किस तरह टाइम मैनेजमेंट करना है। अगर वीडियो पसंद आया ना दोस्तों, दबाकर लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। मिलूंगा आपसे LIVE CLASS में, और दोस्तों लाइक करना मत भूलना, काफ़ी मेहनत से वीडियो बनते हैं। Thank you so much for watching this video.